So hello movie riders, आज मैं एक नई मूवी एक्सप्लेन करने वाली हूँ जो हाल ही में रिलीज़ हुई है, जिसका नाम है Munjya, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग मूवी है, जिसकी स्टोरी लाइन, वीएफएक्स, विजुअल सच में बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। तो चलिए इस मूवी को शुरू करते हैं। मूवी की स्टार्टिंग में हम एक गांव का सीन देखते हैं, जहां पर टाइमलाइन अब 1950s की चल रही है। यहाँ पर हम एक बच्चे को देखते हैं जिसका नाम गोटिया होता है। यहाँ पर हमें गोटिया की फैमिली के बारे में बताया जाता है कि उसकी फैमिली में उसकी मदर है और उसकी एक छोटी बहन भी है। इसके बाद हमें पता चलता है कि गोटिया बचपन से ही बहुत ज़्यादा ज़िद्दी और अड़ियल किस्म का है। उसे जो चीज़ एक बार चाहिए तो बस चाहिए, ऐसी वो एक नई ज़िद पकड़ लेता है जहाँ पर वो अपने गांव की एक मुन्नी नाम की लड़की को पसंद करने लगता है। और यहाँ पर गोटिया मुन्नी से शादी करने की भी बात करता है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता था क्योंकि एक तो मुन्नी उससे सात साल बड़ी थी और दूसरा मुन्नी की शादी ऑलरेडी किसी और के साथ फिक्स हो गई थी। लेकिन फिर भी गोटिया नहीं मानता और मुन्नी की शादी जिस लड़के से होने वाली थी वो उस लड़के को जहर देकर मारने की कोशिश भी करता है, जिसमें वो नाकाम हो जाता है और फॉर्चुनेटली वो लड़का बच जाता है। और जब ये बात गोटिया की माँ को पता चलती है तो उसकी माँ उसे बहुत ही ज़्यादा मारती है। हमें पता चलता है कि गोटिया बचपन से ही ज़िद्दी है और जब वो ऐसे गलत काम करता है उसकी माँ उसे वही छड़ी से मारती है। गोटिया को उस छड़ी से डर भी बहुत लगता है। और इन सब के बाद मुन्नी की शादी भी उस लड़के से हो जाती है और दूसरी तरफ गोटिया की इस हरकतों से उसकी माँ परेशान हो जाती है और उसका थ्रेड सेरेमनी कर दी जाती है, जिसे जनेऊ संस्कार भी बोलते हैं या आप मुंडन भी कह सकते हैं। ये सब के बाद सब लोग सोचते हैं कि गोटिया अब सुधर जाएगा, लेकिन इसके बाद भी गोटिया नहीं सुधरता और वो अपनी बहन को लेकर गांव के ही पास एक जगह पर जाने लगता है जिसका नाम चितुकवाड़ी होता है। अब यहाँ पर जाने से सब लोग डरते हैं क्योंकि एक बहुत ही घना जंगल है और सब लोग सोचते हैं कि यहाँ पर भूत वगैरह रहते हैं, लेकिन गोटिया यहाँ पर नहीं डरता और अपनी बहन को लेकर यहाँ पर जाता है क्योंकि यहाँ पर वो काला जादू वगैरह कुछ करने वाला था, जिसके बाद वो मुन्नी को हासिल करने के लिए काला जादू परफॉर्म करता है। और हमें पता चलता है कि वो अपनी बहन को इसलिए लेकर आया है क्योंकि इस काला जादू को पूरा करने के लिए एक बलि देनी ज़रूरी है। और यहाँ पर गोटिया अपनी छोटी बहन को मारने की ही कोशिश करता है, जिसकी वजह से उसकी बहन को बहुत डर लगता है और वो अपने भाई को पीछे की तरफ धक्का दे देती है, जिसकी वजह से गोटिया का सर वहाँ पर एक पेड़ में जाकर लगता है, जिसकी वजह से गोटिया की वहीं पर मौत हो जाती है। और उसकी बहन इतना डर जाती है कि वहाँ से भागकर सब गांव वालों को बुलाकर लाती है। लेकिन इससे पहले भी गांव वाले वहाँ पर पहुँचते गोटिया की पहले ही डेथ हो चुकी थी। ये देखकर उसकी माँ को बुरा तो बहुत लगता है, लेकिन जब उसकी बहन उसे समझाती है कि यहाँ सब कैसे हुआ तो उसकी माँ सोचती है कि मेरा बेटा ऐसा कैसे कर सकता है, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकती थी। इसके बाद गोटिया का अंतिम संस्कार वगैरह होता है और वहाँ के पंडित लोग गोटिया की जो ऐश होती है उसे उसी पेड़ के पास छिड़क देते हैं और वहाँ पर एक काला धागा भी बांध देते हैं, क्योंकि वहाँ पर लोगों का मानना था कि अगर किसी बच्चे की डेथ उसके मुंडन के दस दिन के अंदर हो जाए तो वो ब्रह्म राक्षस या फिर Munjya बन जाता है। इसलिए सब लोगों को इस बात का डर था, इसलिए वो उसी पेड़ के पास उसकी राख को गिरा देते हैं और वहाँ पर काला धागा भी बांध देते हैं ताकि गोटिया इसी के अंदर कैद हो जाए और किसी को परेशान ना करे। इसके बाद स्टोरी प्रेजेंट में आती है, यानी कि 2024 में।
इसके बाद हम कहानी के मेन कैरेक्टर को देखते हैं जिसका नाम बिट्टू होता है और हमें पता चलता है कि वो एक इंट्रोवर्ट और डरपोक किस्म का लड़का है। इसके बाद हम बिट्टू की फैमिली से मिलते हैं जिसमें उसकी मदर है जिसका नाम पम्मी है और उसकी ग्रैंड मदर है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि बिट्टू के फादर अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनके फादर के साथ क्या हुआ ये हमें मूवी में आगे ही पता चलेगा। और बिट्टू की ग्रैंड मदर भी है जो बिट्टू से बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं। यहाँ पर हमें पता चलता है कि बिट्टू और उसकी मॉम मिलकर सैलून चलाते हैं, लेकिन बिट्टू बाहर जाकर हेयर डिज़ाइनिंग वगैरह सीखना चाहता है, लेकिन उसकी मॉम उसे बाहर भेजना ही नहीं चाहती। ऐसा क्यों है ये हमें आगे ही पता चलेगा। इसके बाद हम बिट्टू के एक दोस्त भी मिलते हैं जिसका नाम स्पीलबर्ग है और वो वीडियो एडिटिंग जैसे क्रिएटिव काम करता है। इसके बाद हमें पता चलता है कि बिट्टू का एक बचपन का क्रश भी है जिसका नाम बेला है, लेकिन वो उसे बताने से भी डरता है कि वो उससे प्यार करता है, क्योंकि बेला ने ऑलरेडी उसे फ्रेंड जोन कर दिया है। वो सिर्फ उसे एक अच्छा दोस्त मानती है, लेकिन बिट्टू में तो इतनी भी हिम्मत नहीं कि वो बेला को प्रपोज कर सके। दूसरी तरफ हम बेला का सीन देखते हैं जहाँ पर उसका ऑलरेडी एक बॉयफ्रेंड है जिसका नाम कुबा है और यहाँ पर कुबा ने बेला को शादी के लिए भी प्रपोज कर दिया है, जिसे भी बेला ने खुशी से एक्सेप्ट कर लिया है। दूसरी तरफ हमें पता चलता है कि बिट्टू को अक्सर ही चितुकवाड़ी और उसी पेड़ के नाइटमेयर्स आते हैं जिसमें कि Munjya कैद है। अब ऐसा इसलिए है क्योंकि बिट्टू भी उसी गांव से बिलोंग करता है जिसे कि मूवी के स्टार्टिंग सीन में हमने देखा था, यानी कि गोटियां का गांव। इसके बाद हमें पता चलता है कि पम्मी बिट्टू को लेकर कभी भी वहां पर नहीं जाती है, क्योंकि पिछली बार जब वो गांव पर गए थे वहां पर कुछ ऐसा हादसा हुआ था जिसमें बिट्टू के फादर की डेथ हो गई थी, इसीलिए ही पम्मी बिट्टू को लेकर वहां नहीं जाती। लेकिन इस बार इतने सालों के बाद फाइनली बिट्टू की पूरी फैमिली को गांव जाना ही पड़ता है, क्योंकि बिट्टू की कज़न जिसका नाम रुकू है उसकी एंगेजमेंट थी। इसके बाद हमें पता चलता है कि पम्मी की अपने देवर यानी कि अपने हस्बैंड के भाई से बिल्कुल भी नहीं बनती है जिसका नाम बालू है। और जैसे ही पम्मी और गाँव में जाते हैं यहाँ पर बालू से उसकी बहस भी हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर बालू चितुकवाड़ी में उनकी एक जगह थी उसको बेचना चाहता था, लेकिन बालू की मदर यानी बिट्टू की ग्रैंड मदर साफ साफ मना कर देती है कि हम उस जगह को नहीं बेच सकते क्योंकि वो जगह श्रापित है और हम ये श्राप किसी और पर नहीं डाल सकते। लेकिन बालू कहता है कि जब आपके बड़े बेटे ने कही थी, यानी बिट्टू के फादर की बात हो रही है, यहाँ पर बालू बोलता है कि जब आपके बड़े बेटे यानी कि बिट्टू के फादर ने बात की उस जगह को बेचने की, तब आपने पेपर्स पर साइन कर दिया, लेकिन जब अब मैं बात कर रहा हूँ तो आप ऐसा क्यों नहीं कर रही। और वैसे भी उसकी डेथ भी तो इसीलिए हुई थी क्योंकि वो उस पेड़ को बेचने गया था और कभी वापस आया ही नहीं। ये बात बिट्टू भी सुन लेता है और उसे पता चल जाता है कि चितुकवाड़ी में जाकर ही उसके फादर की डेथ हुई थी, इसीलिए वो अगले ही पल चितुकवाड़ी जाने के लिए निकल जाता है और उसी पेड़ को देखकर जो उसके सपनों में आता है वो देखकर बहुत ज़्यादा डर जाता है। दूसरी तरफ हम गोटिया को देखते हैं जो इसी पेड़ पर कैद था और अब वो Munjya बन चुका है और वो बिट्टू को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और कहता है कि मेरे रिश्तेदार आ गए हैं। दूसरी तरफ सब लोग बिट्टू को ढूंढते हैं और ढूंढते ढूंढते चितुकवाड़ी पहुंच जाते हैं। यहाँ पर हम दादी को देखते हैं जिसके हाथ में वही छड़ी थी जो कि गोटिया की माँ यूज़ करती थी। जिसके बाद हमें पता चलता है कि दरअसल बिट्टू की दादी और कोई नहीं गोटिया की बहन है जिसे वो मारने की कोशिश कर रहा था।
यहाँ पर वो देखती है कि गोटिया ने बिट्टू को पकड़ लिया है, इसीलिए वो अपनी और गोटिया की माँ की छड़ी का यूज़ करती हैं, क्योंकि आपको याद हो तो गोटिया को इस छड़ी से बहुत ज़्यादा डर लगता है और जब दादी बार बार इस छड़ी से उस पेड़ पर वार करती हैं तो गोटिया इस छड़ी से डर भी जाता है और वो फाइनली बिट्टू को छोड़ भी देता है। लेकिन जैसे ही दादी बिट्टू को यहाँ से लेकर जाने वाली थी, लेकिन जैसे ही यहाँ से बिट्टू निकलने वाला था उससे पहले ही Munjya उसकी पीठ पर अपना निशान डाल देता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। लेकिन इन दोनों को लगता है कि फाइनली इन दोनों का Munjya से पीछा छूट चुका है, लेकिन असल में अब Munjya आज़ाद हो गया था और सबसे पहले वो अपनी बहन यानी कि बिट्टू की दादी को ही मार डालता है, जिसे देखकर तो बिट्टू इतना ज़्यादा डर जाता है कि वहीं पर बेहोश हो जाता है। उसे जैसे ही होश आता है हम देखते हैं कि वो हॉस्पिटल में है और उसे पता चलता है कि उसकी दादी अब इस दुनिया में नहीं है, इसीलिए वो खुद को कोसने लगता है। और यहाँ पर बालू काका भी कोई कसर नहीं छोड़ते और वो बिट्टू पर ही अपनी माँ की मौत का इल्ज़ाम डालते हैं। और हम देखते हैं कि यहाँ पर बात बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है, इसीलिए पम्मी ये सब बर्दाश्त नहीं करती और अपने बेटे को लेकर यहाँ से जाने लगती है। लेकिन बस में हम नोटिस करते हैं कि बिट्टू को पता चल गया है कि Munjya अब आज़ाद हो गया है और वो उसी के साथ उसके शहर पुणे में जा रहा है, जिसे देखकर वो बहुत ही ज़्यादा डर जाता है। अब Munjya को सिर्फ ब्लड रिलेटिव्स यानी कि खून के रिश्तेदार ही देख सकते थे, इसीलिए बस में सिर्फ बिट्टू को ही वो दिखाई दे रहा था और किसी को नहीं। यहाँ पर हम देखते हैं कि Munjya बिट्टू को बहुत ही ज़्यादा परेशान करता है और जैसे ही वो घर पर पहुँचते हैं वो बेचारे बिट्टू को बहुत ही ज़्यादा मारता है, जिसकी वजह से बिट्टू को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ होती है। हमें पता चलता है कि Munjya आज भी मुन्नी के ही पीछे है और वो कहता है कि मुझे मुन्नी चाहिए, अगर तुम मुझे वो ला कर दे दोगे तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, जल्दी से जल्दी उसका पता लगाओ। इसके बाद हमें पता चलता है कि Munjya दिन में नहीं निकल सकता, मतलब वो सिर्फ रात को ही बिट्टू को परेशान करता है, जिसकी वजह से बेचारे बिट्टू की तो रातों की नींद ही हराम हो जाती है और वो परेशान रहने लगता है। अब पम्मी को इस बात का पता चलता है तो वो सोचती है कि ज़रूर बिट्टू अपनी ग्रैंड मदर के जाने की वजह से परेशान है, इसलिए वो इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती। अब जैसे ही बिट्टू का दोस्त स्पीलबर्ग उससे पूछता है तो बिट्टू सारी राम कहानी Munjya की उसे सुना देता है, लेकिन स्पीलबर्ग को उसकी बातों का यकीन ही नहीं होता। लेकिन जैसे ही रात होती है, आज तो Munjya बिट्टू के साथ साथ बेचारे स्पीलबर्ग को भी बहुत ज़्यादा मारता है, जिसकी वजह से स्पीलबर्ग को भी Munjya की बात पर यकीन हो जाता है। अब ये दोनों दोस्त Munjya की वजह से बहुत परेशान थे, इसलिए ये डिसाइड करते हैं कि ये Munjya के लिए मुन्नी को ढूंढेंगे तो फाइनली इनका Munjya से पीछा छूट जाएगा। इसीलिए बिट्टू यहाँ पर अपनी बहन रुकू की हेल्प लेता है। अब मैं आपको बता दूं कि रुकू वही लड़की है जिसकी एंगेजमेंट होने वाली थी, लेकिन वो कैंसिल हो गई क्योंकि बिट्टू की ग्रैंडमदर की डेथ जो हो गई थी। खैर रुकू कुछ अपना जुगाड़ लगाती है और वो फाइनली मुन्नी की बहुत साल पुरानी फ़ोटो को ढूंढ निकालती है, जो देखकर हमें शौक लगता है क्योंकि मुन्नी हूबहू बेला जैसी दिखती थी। जिसके बाद हमें पता चलता है कि बेला की जो ग्रैंड मदर थी वही मुन्नी थी। जिसके बाद फाइनली ये दोनों Munjya को मुन्नी का पता बता देते हैं और उसके बाद Munjya बहुत खुश हो जाता है और बेला की ग्रैंड मदर यानी कि मुन्नी से मिलने जाता है। लेकिन जैसे ही वो देखता है कि मुन्नी तो बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी है, इसीलिए वो बिट्टू के पास वापस आता है और कहता है कि अब मुझे शादी करनी है, लेकिन मुन्नी से नहीं बेला से, क्योंकि वो भी तो मुन्नी जैसी ही दिखती है और वो तो यंग भी है। अब ये सुनकर तो स्पीलबर्ग और बिट्टू दोनों की हालत खराब हो जाती है। अब यहाँ पर बिट्टू बेला को तो Munjya के हवाले नहीं कर सकता था, इसीलिए वो दिन के टाइम अपने दोस्त स्पीलबर्ग के साथ एक पादरी से मिलने जाता है, जो कि इन तंत्र वंत्र में Munjya वगैरह को पकड़ने में एक्सपर्ट होते हैं, जिसका नाम यहाँ पर एल्विस होता है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि वो एक ढोंगी किस्म का इंसान है, लेकिन जैसे ही वो बिट्टू के पीठ पर Munjya का निशान देखता है वो पहचान जाता है कि ये Munjya का ही निशान है, इसलिए वो ज़ोर से चिल्लाता है कि ये तो Munjya का निशान है। इसके बाद वो Munjya की पूरी कहानी बताना शुरू करता है। वो बताता है कि जब कोई बालक अपने मुंडन के दस दिन के अंदर मर जाए तब वो Munjya बन जाता है और Munjya सिर्फ अपने खून के रिश्तेदारों को ही दिखाई देता है और वो जब तक उसे आत्मा को शांति नहीं मिलती जब तक कि वो अपनी इच्छा को पूरी नहीं कर लेता। और Munjya की ज़्यादातर अधूरी इच्छा शादी करने की ही होती है, इसीलिए यहाँ पर वो पहले अपने किसी खून के रिश्तेदार को अपना होस्टेज बनाता है, मतलब जिस पर वो रह सके, और यहाँ पर वो होस्टेज बिट्टू को बनाया था। इसके बाद वो बताता है कि Munjya को किसी से अगर शादी करनी है तो उसे फिजिकल फॉर्म लेना होगा, मतलब वो Munjya बनकर शादी नहीं कर सकता। इसलिए यहाँ पर एल्विस आगे बताते हैं कि सबसे पहले Munjya का ब्लड रिलेटिव बकरी पर एक खास टाइप का निशान बनाएगा, जिसकी वजह से Munjya की आत्मा बकरी के अंदर चली जाएगी और इसके बाद Munjya बकरी के रूप में उस लड़की से शादी करेगा, यानी कि बेला से, और इसके बाद Munjya उस लड़की की बलि दे देगा, मतलब उसे भी मार डालेगा और फिर ये दोनों आत्मा बनकर एक साथ रहेंगे। ये जानकर तो बिट्टू और स्पीलबर्ग दोनों ही हैरान हो जाते हैं, क्योंकि Munjya ने उन्हें ये तो बताया ही नहीं था कि वो शादी के बाद बेला को मार डालेगा, इसलिए ये लोग और भी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर एल्विस पादरी कहता है कि तुम्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, अगर हमें Munjya को हराना है तो हमें उस टाइम उसे मार डालना होगा जब वो बकरी की फॉर्म के अंदर होगा, तभी हम बेला को बचा सकते हैं। ये सारी बातें सुनने के बाद बिट्टू और स्पीलबर्ग प्लान करते हैं कि वो बेला को बहला फुसला के किसी तरह गांव लेकर जाएंगे और ये सारा रिचुअल करेंगे और जब Munjya उस बकरी के अंदर आएगा जब Munjya को मार डालेंगे। बेला पहले तो नहीं मानती, लेकिन बिट्टू उसे कहता है कि हम गांव में व्लॉगिंग करने जाएंगे, क्योंकि अब बेला को व्लॉगिंग करना बहुत पसंद था, इसलिए वो बिट्टू के साथ जाने के लिए मान जाती है। इसके बाद हमें पता चलता है कि ये सारे दोस्त वहाँ पर जाने के लिए निकल जाते हैं और यहाँ पर ये सब लोग बिट्टू के कज़न यानी कि रुक्कू के घर पर रुकने वाले थे, यानी कि इन शॉर्ट बालू काका के घर पर, क्योंकि ये बालू काका ही तो बेटी है जिसका नाम रुक्कू है। दूसरी तरफ हमें पता चलता है कि ये सब लोग शूट की तैयारी करने लगते हैं। इसके बाद बेला यहाँ पर बिट्टू को बताती है कि वो कुबा के साथ ब्रेकअप करना चाहती है, यानी अपने बॉयफ्रेंड के साथ, लेकिन तभी यहाँ पर कुबा भी आ जाता है, जिसके बाद सबसे पहले कुबा बेला के पास आता है और उससे माफ़ी मांगता है, जिसके बाद हमें पता चलता है कि वही कपल्स वाली फाइट हुई होगी। इसके बाद बेला कुबा को माफ़ भी कर देती है, जिसके बाद हम देखते हैं कि बेला और कुबा में फिर से पैशअप हो जाता है और वो हैंग आउट करने लगते हैं। लेकिन अब तक शाम हो चुकी थी और यहाँ पर Munjya वापस आ जाता है और वो देखता है कि उसकी होने वाली वाइफ के साथ कोई घूम रहा है, इसीलिए उसे कुबा पर बहुत गुस्सा आता है और वो उसकी मार मार कर बेचारे की बुरी हालत कर देता है। दूसरी तरफ हम रुक्कू को देखते हैं जो भी Munjya को देख लेती है, क्योंकि वो भी तो Munjya की खून की रिश्तेदार थी, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा डर जाती है। इसके बाद Munjya रुक्कू को कहता है कि मेरी बेला से शादी कराओ वरना मैं तुम्हें मार डालूंगा, जिसकी वजह से ये सब लोग प्लान बनाते हैं और बिट्टू यहाँ पर बेला को एक कोकोनट नारियल में शराब मिलाकर पिला देता है, जिसकी वजह से बेला पूरी तरह से टल्ली हो जाती है।
इसके बाद ये वहाँ से एक बकरी उठाते हैं और बेला को लेकर और उस बकरी को लेकर चितुकवाड़े में पहुँच जाते हैं। इसके बाद बिट्टू अपने खून की हेल्प से उस बकरी पर वही निशान बनाता है जिसकी हेल्प से Munjya की आत्मा उस बकरी के अंदर चले जाती है। अब इनका प्लान तो ये था कि वो बकरी को मार डालेंगे, जिसकी वजह से Munjya खत्म हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर टल्ली बेला उस बकरी को बचा लेती है, जिसकी वजह से उनका प्लान वहीं पर फ्लॉप हो जाता है। जिसकी वजह से होता ये है कि Munjya की आत्मा बकरी से निकलकर बेला के अंदर चले जाती है और बेला की आत्मा उस बकरी के अंदर चले जाती है, जिसकी वजह से बेला Munjya से पोजेस हो जाती है और वो सब लोगों पर हमला करने लगती है, जिसकी वजह से सब लोग यहाँ से भाग जाते हैं। लेकिन वो अपने साथ उस बकरी को भी लेकर जाते हैं क्योंकि उसके अंदर बेला की आत्मा थी। लेकिन रास्ते में इन्हें बालू काका मिल जाते हैं और वो उनसे बकरी छीन लेते हैं क्योंकि वो बकरी बालू काका गई थी। इसलिए ये सब लोग पम्मी के पास जाते हैं और उन्हें भड़काते हैं कि वो बालू काका से बकरी वापस ले आए क्योंकि उसके अंदर बेला की आत्मा थी। इसलिए पम्मी यहाँ से निकल जाती है। दूसरी तरफ बेला भी अब गाँव में आ चुकी थी क्योंकि उसके अंदर Munjya की आत्मा थी और वो सब लोगों को हमला करने लगती है। लेकिन तभी यहाँ पर एंट्री होती है एल्विश पादरी की, जो बेला को एक नमक के घेरे में कैद कर देते हैं और थोड़ी देर के लिए बेला वहीं पर कैद होकर रह जाती है। जिसके बाद ये सब लोग प्लान बनाते हैं कि ये उस बकरी को ढूंढेंगे और बेला की आत्मा उसकी बॉडी में ट्रांसफर कर देंगे। जिसके बाद यहाँ पर पम्मी पहुंचती है बालू काका के पास और उससे बकरी मांगती है, लेकिन वो बोलता है कि वो तो इस बकरी को पकाकर खा गया। इस बात पर एल्विश पादरी कहता है कि तो ज़रूर तुम्हारे अंदर बेला की आत्मा होगी, इसीलिए तुम्हारे ऊपर खून से सिंबल बनाना होगा। यहाँ पर हमें पता चलता है कि जिस पर भी खून से सिंबल होगा उससे हम आत्मा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसीलिए सब लोग बालू काका को पकड़कर उस पर सिंबल बनाने लगते हैं। और दूसरी तरफ हम बेला को देखते हैं जिसके अंदर Munjya की आत्मा थी, वो उस नमक के घेरे से बाहर निकलती है और फिर से लोगों पर हमला करने लगती है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि बिट्टू बेला वाली बकरी को ढूंढ लेता है क्योंकि बालू काका ने किसी और बकरी को खाया था और ये सब लोग उसे देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। इसके बाद एक मोमेंट आता है जिसमें बेला के ऊपर Munjya की आत्मा थी, बालू काका के ऊपर भी सिंबल था और उस बकरी के ऊपर भी सिंबल था, इसलिए तीनों लोग हवा में उड़ते हैं, जिसकी वजह से एक दूसरे में इनकी आत्मा ट्रांसफ़र होती है। और इस ट्रांसफ़र के बाद बेला के अंदर उसकी आत्मा वापस हो जाती है, मतलब कि बेला अब ठीक हो चुकी थी। लेकिन Munjya की आत्मा बालू काका के अंदर चली जाती है और यहाँ पर बालू काका सब लोगों पर हमला करने लगते हैं। यहाँ पर बालू काका सब लोगों पर बहुत भारी पड़ते हैं और वो बिट्टू को ऑलमोस्ट मारने ही वाले थे, लेकिन तभी यहाँ पर बिट्टू की ग्रैंडमदर की आत्मा आती है और वो उसे छड़ी दिखाते हुए कहती है कि इसका इस्तेमाल करो और बिट्टू को मोटिवेट करती है क्योंकि वो छड़ी गोटिया की माँ की थी। इसीलिए बिट्टू वही छड़ी उठाता है और उस छड़ी को लेकर चितुकवाड़ी में जाता है, जहाँ पर हम बालू को देखते हैं जिसके अंदर Munjya की आत्मा है, जो कि बेला को मारने वाला है, क्योंकि जब बेला मर जाएगी तभी तो वो दोनों आत्मा बनकर एक साथ रहेंगे। लेकिन इससे पहले कि वो बेला को मार पाता है, यहाँ पर बिट्टू आ जाता है और Munjya पर उसी छड़ी से वार करता है, यानी कि बालू काका पर। और यहाँ पर बिट्टू उस छड़ी की हेल्प से उस पेड़ पर वही निशान बना देता है जिसकी वजह से Munjya की आत्मा बालू काका के शरीर से निकलकर उस पेड़ में फिर से कैद हो जाती है। लेकिन यहाँ पर बिट्टू और बेला यहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन Munjya अपनी पेड़ की टहनियों से उन दोनों को पकड़ लेता है। लेकिन अब तक बेला को भी होश आ गया था, इसलिए वहाँ से एक मशाल उठाती है और उस पेड़ को ही जला देती है जिसमें कि Munjya की आत्मा कैद थी। जिसके बाद ये सब लोग राहत की सांस लेते हैं क्योंकि फाइनली इन्हें Munjya से छुटकारा मिल गया था।
इसके बाद ये सब लोग वापस से अपने शहर पुणे में आ जाते हैं, जहाँ पर फाइनली आज बिट्टू हिम्मत करता है और बेला को प्रपोज कर देता है। लेकिन बेला अभी भी उसे फ्रेंड जोन कर देती है। वो बिट्टू को बताती है कि वो अपनी फर्दर स्टडीज़ के लिए ब्राज़ील जा रही है, लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि बिट्टू बेला का फ्रेंड बनकर ही खुश था, इसीलिए वो उसकी फ्रेंडशिप को एक्सेप्ट कर लेता है। इसके बाद हमें काफ़ी हफ्तों बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर हम सब लोगों की लाइफ को देखते हैं जो अब सही हो गई है। यहाँ पर हम बेला को देखते हैं जो ब्राज़ील में इंजॉय कर रही है और बिट्टू और उसके फ्रेंड्स और उसकी पूरी फैमिली अब बहुत ज़्यादा खुश है। दूसरी तरफ हम गांव का सीन देखते हैं, जहां पर हम बालू काका को देखते हैं जिनकी मेंटल हेल्थ खराब हो गई है और वो खुद को एक पेड़ समझने लगे हैं। ये सच में बहुत ही फनी सीन था। दूसरी तरफ हम उसी पेड़ को देखते हैं जो पूरी तरह से जला नहीं था और हम Munjya का सीन भी देखते हैं, मतलब Munjya अभी तक पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुआ है। और हम देखते हैं कि इस बात का पता बिट्टू को भी चल जाता है कि उसे फिर से Munjya के सपने आते हैं, इसलिए वो फिर से अपनी ग्रैंड मदर की दी हुई स्टिक को उठाता है जो कि Munjya की माँ की छड़ी थी, ताकि वो इस बार भी Munjya का सामना कर सके। और इसी के साथ Munjya मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। लेकिन बाद में हमें एक पोस्ट क्रेडिट सीन दिखाया जाता है जिसमें हम भेड़िया मूवी को देखते हैं। और अगर आपको पता हो तो भेड़िया में वरुण धवन ने काम किया है और वो एक ऐसी मूवी है जिसमें वरुण धवन को एक भेड़िया काट लेता है और उसके बाद वो भी एक भेड़िया बन जाता है। तो मूवी के लास्ट के भेड़िया पिक्चर के पोस्ट क्रेडिट सीन में हम जना को देखते हैं जो कि भास्कर को कपड़े ला कर देता है, क्योंकि भास्कर अभी-अभी भेड़िया से ह्यूमन फॉर्म में आया था। इसके बाद वो जो उसे कपड़े ला कर देता है उस पर मुन्नी लिखा हुआ था। और दूसरी तरफ हम Munjya को देखते हैं जो कि उस पेड़ पर से चिल्लाता है कि मुन्नी। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। और लास्ट के पोस्ट क्रेडिट सीन को हम देखते हैं कि भेड़िया मूवी से कनेक्ट किया गया है। अब आगे जाकर इन दोनों मूवीज़ का आपस में क्या कनेक्शन होगा और क्या स्टोरी लाइन होगी वो तो हमें अगली मूवीज़ में ही पता चलेगी, लेकिन Munjya मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। आई होप कि आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी हो और अगर लगी है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.